देखिए यह हमारे सामने question है तो इसमें हम क्या करेंगे let a is equal to i a ठीक है तो यह हम क्या मान लेंगे यह 2 1 minus 6 minus 2 और यह हमारा कितना हो जाएगा यह हमारा हो जाएगा 1 0 0 1 a ठीक है अब हम इसमें operation लगाएगे तो operation हमारा पहला हो जाएगा c2 tends to c2 plus 3 c1 ठीक यह हमारा first operation लगेगा इसमें तो first column में तो कोई change आएगा नहीं ठीक जो भी change आएगा वो किसमें आएगा second column में आएगा यह 1 0 और देखे a ठीक अब c2 में हम 3 c1 add करेंगे minus 6 में हम 2 into 3 add करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह 0 हो जाएगा ठीक है और minus 2 में हम कितना 3 add करेंगे 3 into 1 कितना हो जाएगा 3 तो यह कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा ठीक और इसमें हम लों क्या करेंगे c2 में 3 c1 यानि कि 1 में, 0 में कितना 3 add करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ठीक है, और इसमें, इसमें हमारा क्या है, ये 1 है, ठीक, और 3 into C1, यानि 0 into 3 कितना हो जाएगा, 0 ही हो गा, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा 1 ही बना रहेगा, ठीक है, अब हम इसमें operation लगाएंगे c1 tends 2, c1 minus c2, ठीक है, उसके according ये क्या हो जाएगा, 2 minus 0, 2 ही रहेगा, और 1 minus 0 हमारा कितना हो, 1 minus 1 कितना हो जाएगा, 0 और ये 0, 1 is equal to, ठीक, अब 1 minus 3 कितना हो जाएगा, minus 2, 0 minus 1 कितना हो जाएगा, minus 1, और ये 3, 1, a, ठीक है, अब हम जब करेंगे, अब हम operation लगाएंगे, c1 tends 2, c1 upon 2, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ये 1, 0, 0, 1, ठीक है, और ये हमारा कितना हो जाएगा, minus 1, minus 1 by 2, और ये 3, 1, a, ठीक है, तो ये हमारा क्या आ गया, identity आ गई है, और ये जो हमारा term है, ये क्या है, ये हमारा e inverse है, तो e inverse की value आ जाएगी, minus 1, minus 1 by 2, और 3, 1, बस ये हमारा answer है,